To all of you happy Christmas मैंने अपने पिछले वीडियो में Diabetes का बॉडी क्लीनिंग के द्वारा ट्रीटमेंट बताया था। तो कुछ लोगों का क्वेश्चन था कि Diabetes क्या है, इसको हम पहले से कैसे जान सकते हैं, इसके लक्षण, इसके कारण बताइए। तो चलिए आज इसी के बारे में हम डिस्कस करते हैं। आजकल की जो भागदौड़ की ज़िंदगी है और हमारी जो ख़राब जीवन शैली है, उसके कारण कई गंभीर बीमारियाँ भी आम होती जा रही हैं। उसी में सबसे पहला नंबर आता है Diabetes, यानी madhumeh का। सबसे पहले हम जानते हैं Diabetes क्या है। जब हमारे रक्त में, ब्लड में शुगर की मात्रा बढ़ जाती है, वही Diabetes है। यह समस्या तब उत्पन्न होती है जब इंसुलिन का कार्य में बाधा आती है, यानी रुकावट आती है। जब इंसुलिन का जो कार्य है वो हम जो ग्लूकोज या स्टार्च शर्करा जो खाते हैं, स्टार्च शर्करा पहले ग्लूकोज में कन्वर्ट होती है और वो ग्लूकोज ही हमें एनर्जी देने का कार्य करती है। तो इस ग्लूकोज को एनर्जी में कन्वर्ट करने का कार्य कौन करता है? इंसुलिन। ये इंसुलिन हार्मोन जो हमारा पैंक्रियाज होता है ना, उससे निष्कासित होता है। जब इसका कार्य में बाधा आती है, यानी ग्लूकोज को एनर्जी में बदलने में बाधा आती है, तो होता क्या है कि वही ग्लूकोज हमारे रक्त में मिल जाता है और रक्त में शर्करा की मात्रा बढ़ जाती है। इसी कंडीशन को Diabetes कहते हैं। Diabetes को बहुत ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि अगर हम इसे समय रहते कंट्रोल नहीं करते हैं तो यह हमारे किडनी में, आईज़ में बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालती है। चलिए जानते हैं Diabetes की लक्षण यानी सिम्टम्स। जो डायबिटिक होते हैं या जिनको होने वाला है, जिनका एवरेज है, उनको कैसे पता चलेगा कि हमें Diabetes है? उन्हें बहुत थकान महसूस होगी, उन्हें बार बार यूरिन जाने की इच्छा होगी, भूख बढ़ जाएगी, भूख बढ़ेगी लेकिन वजन इधर कम हो जाएगा और हाथों और पैरों में झुनझुनाहट महसूस होगी, कभी-कभी धुंधला दिख दिखेगा उनको। इस टाइप के सिम्टम्स जिन्हें हैं उन्हें सचेत हो जाना चाहिए कि शायद उन्हें Diabetes है, उन्हें अपना रेगुलर चेकअप कराते रहना चाहिए। सबसे पहला डायबिटिक का कारण होता है जेनेटिक। जेनेटिक यानी हमारे घर में हमारे पूर्वजों को, हमारे मम्मी पापा को या भाई बहन या घर में किसी भी एल्डर्स को हुआ है, उनसे जेनेटिकली हमें मिलता है। दूसरा है मोटापा। मोटापा एक ऐसा कारण है जिससे हम बच नहीं सकते। मोटापा अपने साथ में बहुत सारी बीमारियां लाता है, जिसमें से मेन एक बीमारी है Diabetes, है ना। तो हमें अपने वजन का बहुत ध्यान रखना है, अपने वेट का बहुत ध्यान रखना है, उसे कंट्रोल करना है। तीसरा होता है कि हमारी फ़िज़िकल एक्टिविटी का कम होना। फ़िज़िकल एक्टिविटी कम होना ही मोटापे का कारण है। इनडायरेक्टली यह भी मोटापा ही है है ना? जो गर्भवती महिलाएँ होती हैं, उसमें क्या होता है इसका कारण? इसका कारण ऐसी गर्भवती महिलाएँ जिन्हें पहले से थायराइड की प्रॉब्लम है, पहले से बीपी की प्रॉब्लम है, या जिनका वेट अधिक है, जिन्हें पीसीओडी की प्रॉब्लम रही है और वह गर्भवती हुई हैं तो ये सब चीज़ें होती हैं और जेनेटिक, यानी उनके घर में भी किसी को डायबिटिक है। तो ऐसी गर्भवती महिलाओं को भी यह प्रॉब्लम देखने को मिलती है। और जो टाइप वन होता है, यह भी जेनेटिक होता है और किसी कारण से हमारी जो इंसुलिन की सेल्स हैं, उसको, उसका नष्ट हो जाना भी एक कारण होता है। कई बार संक्रमण के कारण भी हमारी जो इंसुलिन की सेल्स हैं, वो नष्ट हो जाती हैं। तो यह भी टाइप वन का कारण होता है। तो हमें अपने मोटापे को ध्यान देना है। मोटापा को हम ध्यान कैसे दे सकते हैं? अगर हमारे घर में कोई बुज़ुर्ग हैं, कोई बड़े आदमी हैं जिनको पहले से डायबिटिक है तो आपको पता होना चाहिए कि यह आपको भी हो सकता है। तो आपको इसके लिए प्रिकॉशन लेना चाहिए, अपना हेल्थ मेंटेन रखना चाहिए, अपने डाइट मेंटेन रखना चाहिए, वर्कआउट हमेशा करते रहना चाहिए। तो ये सब चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं जिसे हमें कभी भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। आज की डेट में हेल्थ कितना ज़्यादा ज़रूरी है आप खुद समझिए, क्योंकि हमारी जो एक्टिविटी है कम होती जा रही है, हमारा खान पान बिगड़ता जा रहा है, तो हमें हेल्थ कॉन्शियस होना बहुत इंपॉर्टेंट है। जो टाइप वन डायबिटिक है वो मेनली बच्चों को, युवाओं को या किशोरों को होता है, है ना। और जो टाइप टू होता है वो फोर्टी टू फोर्टी फाइव के एज के लोगों को मेनली होता है। और गर्भवती महिलाओं का तो मैंने आपको बताया कि इन इन कारणों से उन्हें हो सकता है। तो आज हम जानें कि डायबिटिक क्या है, उसके कारण, उसके लक्षण और उसके टाइप्स। हम मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में इसके घरेलू उपाय के बारे में डिस्कस करूंगी। जैसे कि मैंने बताया, मोटापा कई बीमारियों का कारण है और डायबिटिक का भी कारण है। तो वज़न लॉस, वेट लॉस करने के लिए मेरे साथ जुड़िए, बहुत अच्छे रिजल्ट हैं, लोगों ने मुझे बहुत अप्रिशिएट किया है। बस मेरा एक ही शर्त रहता है कि आपको फॉलो करना पड़ेगा, मेरी हर बातों को मानना पड़ेगा, वर्कआउट करना पड़ेगा और डाइट प्लान फॉलो करना पड़ेगा। फिर बोलेंगे अगर आपको कोई चीज़ पसंद नहीं आती है कि आप नहीं कर पाते हैं तो उसके लिए मैं आपको अल्टरनेटिव देती हूँ, लेकिन आपको मेरे साथ जुड़े रहना पड़ेगा। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मुझे बताइए, मेरे साथ जुड़िए, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपकी हेल्प ज़रूर करूँगी। Thank you, धन्यवाद, राधे राधे। आशा करती हूँ आप लोगों को यह जानकारियाँ अच्छी लगती होंगी, क्योंकि घर बैठे यह जानकारी, देखिए डायबिटिक हमारे घर में एक ना एक पेशेंट तो ज़रूर मिलता है। लेकिन इसका क्या कारण होता है, ये क्यों होता है, कैसे होता है, ये हमें घर बैठे जब जानकारी हमें मिलती है ना तो बहुत अच्छा लगता है। और जब अपनों से मिलती है तो और भी अच्छा लगता है। Thank you for liking me my channel को सब्सक्राइब करते रहिए और ऐसे ही लोगों के साथ शेयर करिए।